प्रहा टाइम्स की न्यूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना ना बोलें। मैं स्लाम अदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स। मुंबई में बेखौफ बदमासों ने तलवार से हमला करके करी साथ लोगों को घायल कर दिया है। ऐसा लगता है कि मुंबई शहर में बदमासों का खौफ अब बढ़ता ही जा रहा है। बीती राद बांदरा इलाके में उस वक्त हड़कम्प मच गया जब आठ से दस की तादात में बदमासों ने बांदरा की जेजे कालोनी में रहने वाले कई लोगों पर हमला बोल दिया। पीडिता और उनके परिजनों को ये समझ में ही नहीं आया कि आखिर उन पर हमला क्यों किया गया। घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भरती किया गया है और पुलिस ने इस पूरे मामले में एक बेक्ति को हिरासत में भी लिया है और आईपीसी की धारा 307 और अन्य धाराओं के अंतरगत मामला दर्च कर इस पूरे मामले की जाश परताल शुरू कर दी गई है। मेरा नाम अब्दुलरजीज है, हम लोग रेगुलर जैसे रोज बैटते हैं, बच्छों लोग भी लिए स्कूल का बज है बनाई ले और पोलिस वाले के लिए हम लोग ने बनाई यह क्या मतलब कुछ भी होता तो पोलिस वाले बैटते हैं, तो हम लोग भी जो सब्सक्राइब करें नमाज पढ़के रेगुलर जैसा रूटिंग पर बैटे हैं वैसा गुरूप बंदी के साब से आई तो पूरा हम लोगे खुद के समझें सब्सक्राइब कर तल्वार लगी तो मैं एक दम कंफ्यूज होगे क्यों मारे उसने भी ने दे रहे सब्सक्राइब करें वहां पर कुछ लोग रात में साड़े दस बजे के करीब कटे पर बैठे थे तो आज-दस लोग आये मोटर साइकल पर तल्वार और शलिया से उनके उपर अटेक करके भागे तो पुली स्टेशन में सियार रेजिस्टर किया है हम उसकी इनक्वारी कर रह है और दो गंडे के अंदर हमने एक कारूपी को तावे में लिया है और इन्वेस्टिकेशन जारी है अभी तब तो मोटी निश्मन नहीं हुआ है जो जिनको मारा गया है मारा है मतलब उन्होंने भी अभी तब कुछ पताया नहीं है उनको भी पता नहीं हो लोग बटे दे और के ओपर अटेक होगा अभी ये कारूपी को दावे में लिया है उसके पास इन्वेस्टिकेशन ज इसमें साथ लोग दाया लए उसमें से दो जनकों केम हॉस्पिटल में एडमिट किया बाकी लोगों को बाबा हॉस्पिटल में मेडिकल ट्रीटमेंट गर के धर छोड़ा गया है और बाकी वह उनके ज्यादा इंजुरी नहीं है अंडर सेक्शन 307 राटी के सेक्शन लगा ह नहीं लोगो हुना दाकी लोगो